कि है लो बच्चों नमस्कार मैं अभी नहीं दिक्षिताब सभी का एगरीकल्चर जीके के इस ओपीसियल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक्स प्वाकत करता हूं जैसा कि मैं कल आप सरी ते डिसकस्ट किया था एसार बीनिट फ्लोरीकल्चर लैंडिस्केपिंग के स्टेडी प्ल इग्जाम का जो टाइम है एक्जाम डेट आपकी आ लेडि आ चुकी है एक्जाम आपका नेक्स्ट मनत में होने वाला है आपको काफी कम टाइम मिल जाह है प्रिप्रेशन के लिए तो एक मन्त में आप इसकी तैयरी कैसे कर सकते हैं क्या प्लान आप फॉलो करें जिससे अगर आपने अभी तक अगर आपको इस्टाल करिए यहां पर आपको प्रिवेस एर का पेपर देखना है तो पेपर की लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रॉइड कर रहा हूं वहां से आप उन पेपर को देख सकते हो चैनल को सबस्क्राइब कर लेजEE पेपर को आप आपको देख सकते हैं प्रीवेस जो भी आपके एक्जाब हुए हूं के पेपर हमने अपने अप्लोड कर रखे हैं आपको हमारे चैनल पर टिलिस्ट मिल जायेगी वजीटेबल साइस क कि वहां से आप सारी वीडियो देख सकते हो चलिए शुरू करते हैं और बात कर लेते हैं आपका जो है हाउ तो प्रिपेर फॉर एसार बिनेट वेजिटेबल साइंस इन वन मंथ वन मंथ में आप इसकी प्रेशन कैसे कर सकते हैं जानेंगे इसके के बारे में तो पहला का पॉइंट आता है कि आप से बशस्व देखिए कोई भी एक्जाम आप का होता है लिए मोस्ट इंपरटेंट जो आवस्च menor की होता है अग्जाम कई अगर आपको पको पता है तो आप अपने जो आपकी स्टेट यह उसको बना सकते हो और आ आप Agriculture गर्फ मिल जाएगा वहां से वह सकते हों या हमारे ट्यूजार्स पर सकते हो इस PDF को भी मैं अपने ट्यूजार्म ग्रूप में वार्ट्वड में सेर कर दूंगा तो वहां से आप ये पिडियव भी पा सकते हैं तो आप ट्यूजार्म ग्रूप और वार्सथा उस्को ज प्रेपरेश्न करें दूसरा आपका क्या आता है इसमें उतरा इसमें आपका Point आता है जो आपके yeezy है difficult topic हैं अगर आपने प्रिविएस टाइम में एक्जाम दिया हो तो आपने भीड़ोट को प्धैसर वालत होता है उसके रावा क्या करना है कि आपके लगता है कि आपको यह टॉपिक अच्छे से आते हैं तो इजी टॉकिक को डिफिकल्ट टॉपिक को अब अलग अलग करिए जिनमें आफ भी कुट टौकिक लिए इनको आप पहले पट ही अच्छे से पढ़े रिवाइच लिए बार बार लिख करके पढ़िये और जो आपके टॉपिक इजी है जो आपको याद है उनको भी आप एक बास देखिए अच्छे और दिवाइस करिए पिर आपका रता है क्रियेट ऐट टाइम टेबल देखिए इस्टेडी प्लान बनाने से पहले आपको जो है टाइन टेबल पनाना पड़ेगा कि मुझे जो है डेली एट हावर या डेली मुझे नाइन हावर पढ़ना है मुझे डेली मौनिंग में पढ़ क्वालिफाई करना है तो आपको अपना टाइम टेमना पड़ेगा अपने टाइम के एकॉर्डिंग उस टाइम टेबल को आपको फालो करना पड़ेगा और आट लीस्ट आपको इस एक्जाम को क्रेक करने के लिए बन मंत में डेली सिक्स टू एट हावर पढ़ना है और जो हमारी वीडियो से उन वीडियो को आप देखिए प्लस जो अपने नोट्स प्रवाइड किया उस नोट्स को आप पढ़िए सौट नोट्स बनाई है उसका सौट नोट्स आप जब जो है लास्ट टाइम पे जब आपना पीपर देने जा रहे हैं कि तब उसको अग को क्लियर करना है जो आपके बेजिक पॉइंट को आपको क्लियर करना है आपको जय आज पढ़ा कल्टिवेशन पोटेटो तो उसमें आपको लगता है कि जो पॉइंट आप से मिस हो सकते हैं ज्यादा इंप्रॉटेंट है उनको आप लिखते जाए ऐसे कोई भी क्राप या कोई भी जो भी आप पढ़िए वेजिटेबल साइंस में उस सभी को आप अच्छे से लिखते जाएए यदे भी आपको लगताए कि इसक्राप से वीडियो से जो हमारी वीडियो भी से जो मरा नोर्स पॉर्व को उसका आप लिखते जाए या लग से उस स्विएब करेगा तो आपको अपने बेशिक्स्त क्लियर करने है सौट नोट बनाने है और आपको लिक करके पढ़ना है इसके ड़वाब आपको जो है एसार्भी नट वेजितेबल साइंस के मौक टे मिल जाएंगे अगर आप कम्प्लीट कोर्स अफर्ड नहीं कर सकते हैं आपको लगता है कि हमारे पोर्स की फिस कोस्टली है देखिए मैंने आपको पढ़ाएंगे वो तभी असिस्टेंट प्रोफेसर होते हैं वो यह एक्जाम वन टू टू टाइम क्रैक कर चुके होते हैं तो काफी अच्छी और अब मैं इसकी फीस कर दिये 4000 रूपीस काफी अफोर्डेबल प्राइस पे जो सिलेबर काफी इसका ज्यादा होता है तो उसके अच्छी पढ़ाएगी तो उसकी फीस भी उसके एक्षेस कर सकते हो अगर आप बोलोगे तो मैं वन येर से ज्यादा भी आपको एक्सेस करने क का ओफर दे दूँगा उसके लिए मैं आपसे कुछ भी एक्स्ट्राफिस नहीं लूँगा तो आप वो भी लाव ले सकते हो या अगर आप कंप्लीट कोर्स को नहीं वाई कर सकते हो तो आप केवल एग्री गल्चर जी के एप से मॉक टेस्ट को भाई कर सकते हो मॉक सारे कोश्टन आपके एक्जाम में देखने को मिल जाते हैं कई कोश्टन आपके एक्जाम में आ जाते हैं तो आपको क्या करना है मॉक टेस्ट को भी जो है फालू करना है कि इसके ड्रक को प्रिविएस एक फेपर सायं की वीडियो हमारे वीडियो से मिल जायेंगी आप गिआपन पेपर की वीडियो उसको को देखिए उल्हीं आप कुछ की हैं का होगा जो आपका ऐसा प्रिद्धॉ ना Universal सम्डनmez वीडियो में आल्रैडी डाल चुका हूं लेकिन मैं आपको एक बार फिर से एक्जाम प्रेटर्न बता दूगा बाकि सिलेवर्स की आप वीडियो के डिस्किप्षन बॉक्स से वाच कर दखते हो अगर बात की जाए exam pattern के बारे में तो यहां पर आपका exam online होता है computer based test होता है objective type question आते हैं 150 questions रहते हैं जो कि आपके 150 marks के रहते हैं आपका time मिलता है करने के लिए 2 hour का 120 minutes मिलते हैं आपको exam को करने के लिए exam में एक question सही करने पर आपको 1 marks मिलता है 0.33 marks की exam में negative marking रहती है आपका paper आता है अगर आप फिंदी मिडिययम के हो आप फार्म लिए फिल करते हो तो आप का फिल करते हैं तो आपका paper English में आता है इसके लाबा आई से और नेट का exam qualified nature का होता है अगर आप इसे qualify कर ले जाते हो तो आप assistant professor के लिए eligible हो जाते हैं अभी तक क्या है कि आपका msc plus net वाले assistant professor के लिए आवेदन कर सकते हैं रिकर्चर इनुवस्टीज में या जो वगैंसी स्टेट PCS से आती है उनमें लेकिन हो सकता है ICR के नौर्ट के accounting next year से क्या हो जाएगा आपका प्यच्डी प्लस नेट अनिवार में हो जाएगा assistant professor के लिए तो आपको जो है प्यच्डी भी करनी चाहिए अगर आपने msc कर रखी है और प्यच्डी करने के बाद आपको net exam भी qualify होना चाहिए तभी आप assistant professor बन पाओगे तो आपको net exam qualify करता आपके लिए काफी importance सकता है इसके लवा अगर आप net exam की preparation करते हो तो उससे आपका जो state level का MSC PhD इंटरेंस exam होता है उसमें आपको help मिलती है या अथारफ का एक्जाम अगर देते हो तो उसमें आपको help मिलती है एस्टियो और SMS की जो आई हुए है उनमें भी आपको help लेगी सिलेबस आपका सेम रहता है सभी के लिए इसके लावा अच्छा कर सकते हैं तो यह साने benefits होते हैं आइसर निट एक्जाम देने के चलिए अब बात कर लेते हैं कि आप जो है जो मैं अभी आप सभी से डिसकस्थ करने वाला हूँ आगे निक्सलाइड में study plan वह स्टिडी प्लान हमने बनाया है अपने इस course कर दो करने जो वारा यह कोर्स है एस आरपी नेट वेजिटेबल साइंस एक्जाम कंप्लीट वीडियो कोर्स इस कोर्स के को डिंग हमने जो बनाया हुआ है इस तरी प्लान वो मैं आप आप सभी से आगे डिसकस करूंगा हमारे इस कोर्स में आपको recorded वीडियो क्लासे मिलेंगी ऐस पर सिलेवस और एसर भी इसके लवाँ आपको सारे क्लास नोट्स मिलेंगे टेस्स स्रीज मिलेंगी आपको exam pattern के according हमारे mock test से कई question आपके exam में फस जाते हैं तो अगर आप course को अफ़र नहीं कर सकते हैं तो आप केबल मॉक टेस्ट ही अग्रिकल्चर जीके एप पर जाकर करके बाई कर सकते हों यहां पर आपको exam relevant quality content दिया जाएगा जो आपको one month में exam crack करने में आपकी complete help करेगा और जो faculty आपको पढ़ाएगी हो faculty काफी expert faculty है assistant professor जाई चुकी है उसने कई books भी पब्लिस करी है article पब्लिस करे हैं इसके अलावा वो one to two time ICR net qualified है तो काफी एची faculty यहां पर आपको पढ़ाएगी आपकी एग्रीकाचर जीके एप या एग्रीकाचर जीके डॉट इन हमारी website से आप स्कॉर्स को ले सकते हो 4000 रुपीस कोर्स की फीस है इसकी रियल पीस एट थाउदन रुपीस थी लेकिन मैंने इसका प्राइस कम करके 4000 रुपीस कर दिया इसको आप ले सकते हो इसके अलाव करणी में एसर वीनिट वेजिटेबल साइंस वन मंत इस्टेडी प्लान पार से और सक्सेस देखिए जो मैं यहाँ पर आप सभी से इसके प्लान डिसकस करने वाला हूं यह सारा इस्टेडी प्लान जो हमारा कोर्स है उसके एक और इंड़ डिजाइन किया गया है यह सारी व आपको डेली अटलीस्ट शिक्स हावर स्टेडी करनी है अगर आपको लगता है कि आपको कोई पढ़नी चाहिए तो आप मार्केट से को यह एक अच्छी बुग विभाई कर सकते हैं उसको भी पढ़ सकते हैं बाकी हमारा पोर्स एक्जाम के लिए इनफ है आपको किछी करना है कि आपको एक्ष्ट्रा पढ़ना चाहिए तो आप भूब भी पढ़ सकते हो मैं तो यही कहना है कि आपको विल को जॉइन करिए यह को और सी आपको एक्जाम में सभलता दिलाएगा और सिक्स टू एट हावर स्टेडी करनी है अपना टाइम डिवाइड करना है त्र करनी में दुपार में पढ़ना है आपको कल्टिवेशन आप स्पाउटिंग ब्रोकोली नाइट में पढ़ना है आपको कल्टिवेशन आप ब्रोसल्स स्पाउट फिर आपका आता है 27 मार्च इसमें क्या करना है आपको कल्टिवेशन आप कैरट पढ़ना है मॉर्निंग में सब् såबियु है दोपारे पढद आपको kเลยूटिवेशन वोनिए ञब आठाईस मार्च को क्या करना है आपको कल्टिवेशन आफ गार्लिक पढ़ने-पढ़ना है मॉर्निंग में कल्टिवेशन आफ अतर्नी पढ़ना आफ का नून में तीस मार्च को क्या करना है आपको कल्टिवेशन आफ लेट्यूस मॉर्णिंग में कल्टिवेशन आफ टोमेटो अफ्टर नून में कल्टिवेशन आफ बिंजल पढ़ना है नाइट सिप्ट में देखिए जो मैं आपको बता रहा हूं पढ़ने के लिए तो आप हमारे कोर्स क में क्या करना है आपको कल्टिवेशन आप चिली की वीडियोस देखनी है ग्रीकल्चर जीके पर जो कोर्स वहां से कल्टिवेशन आप त्रिंच बीन देखनी है आपको आप्टर नून में नाइट में क्या करना आपको कल्टिवेशन आप कैट सिकम की क्राप को फालो करना है हब वीदियो देखनी है सौंट नोट पराने हैं लिख करके पढ़ना है तारा कुछ और आप परिश्क अप्राइल इतने क्या आपको मौरिं में पढ़ना है कल्टिवेशन आप ओकर दुपहर पढ़ना है क्लश्टर बिग क्ल्तिवेशन या पढ़ना है आपको दॉलिकस बीन की कल्टिवेशन तर्ड अप्रेल को पढ़ना है जिज गार्ड ओर्ग और और इस ने गाड पढ़ना आपको नाइट सिफ्क में फिर आपका आता है नेच्ट है फोर अप्रैल इसमें यह का करना है क्टो कुम्बर हो पढदा है मौली में है कल्तिवेशन आप वार्टर लैन पढ़ना है आपको असल़नस में ध Safe क्ल्वाइट ने से इसमें QA यूडि excessive में फिर आपका रहता है तोंड स्टुम्ढघ कर आप अमेरंथस पढ़नी है दोपार में कल्टिवेशन आप बैसेला पढ़नी है आपको नाइट सिफ्ट में इनको पढ़िए आप वीडियो देखिए जो हमारे कोर्स में एविलेबल हैं सौट नोट्स मनाईए बार-बार जिवाइच करिए यही आपको प्लान फालो करना है आपको शिक्स टू एट हावर डेली स्टेडी करनी है फिर आपका आता है सेवन अपरेल इसमें क्या करना है आपको देखिए यहां तुरू होता है ब्रीडिंग वाला पास्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है हर साल एक्जाम में काफी सारे कोस्टेंश से आते हैं काफी के इन फ्यूस्टेंट कोसटन होते हैं तो यह कोस्ट अपको अच्छे से कवर अप करने हैं इस प्रसम को काफी अच्छे से आपको पढ़ना है है करना आथ को किया करना है आपको साथ अफ्याइल को मॉर्निंग में पड़नाँ ब्रीदििंग आफड़ी टिवलक्राफ प्ड़ाइटो पॉठेटेटो नाइट में पढ़ना है अपको बेडिंग आप वेजितेबल क्लाफ कर शोग रयान गार्डेन पी यह तो आपका इपाल जो रेटो परने 投 past kez readyhe 10 तो क्या करना आपको 9 अप्रेडिंग आफ वेजिटेबल क्राफ याम और अप्रम्त फूट यहाम पादनी है दुपाहर में बीडिंग आफटेबल क्राफ्त एक मर्कूर्द पढना है ते कमें आफ करना है ये फ्टि पर ने हैं फर्ट में क्या करना है ये अ ना है पर ये ट्थेवल करने आपको बीडिंग का डूर्ald नीप परना हैší ये अ अधिज इस पढ़नी है दोपंबर क्डाएड और जो करने और तरेक्शन ट्रवच्व थे discuss थो How about औरesy-जी सप्र पड़ना है कि करना है आपको मौनिंग में पढ़ना है प्रोड़क्शन टेकनलोजी आप रर्टी चोख दुपार में पढ़ना है अध्योडे मी इसने की एक प्रॉडेक्शन टेकनोलोजी अध्योड आपको भ्र्राइक। और यंधी और जिसमें इसमें उसिते अद्पलिए मौनिंगमें प्रॉडेक्शन ट्रॉड hard पढ़ना है आपको मौनिंग में प्रोडक्शन टेक्नोलोजी आप पढ़ना है दोपहर में प्रोडक्शन टेक्नोलोजी आप इवी गाड़ पढ़ना है आपको नाइट सिप्ट में तो यह आपका हो गया साथ दिनों का प्लान फिर आपका आता है नेक्स्ट वीक इसमें क्या करना आपको प्रोडंस पर्दंग में पर्डंस में प्रोडंस में पर्दंग में डेक्स पर्दंग में 17 अपरेल को सीट प्रोडक्शन आप पॉटाइटो मॉर्णिंग में शीट प्रोडक्शन आप चिली टोमेटो डुपार में शीट अप टोमेटो अफ टॉमेटोफ आच स्वाइब में ट के अफ ऑड जेको पैने पढ़ना है नाइन्टीन को क्या करना है आपको सीट प्रोडक्शन आफ दॉलिकर्स पीन फ्रेंच बीन पढ़ना है मौनिंग में कल्टिवेशन आफ काउ पी यार्ड बीन लॉंग बीन पढ़ना है आपको दुपार में सीट प्रोडक्शन आफ लॉंग बिलन अंकुकूंबर पढ़ना है आपको नाइट्ट में फिर आपका आता है 21 इसमें क्या करना आपको हाइब्रीट सीट प्रडक्शन आपको एजिटेबल क्राप्स पढ़ना है मॉर्निंग में इसमें आपको बाइस अपको पढ़ना रहेगा बाइस को आप पढ़ेंगे मॉर्निंग में पोस्ट हर्वेस्ट टेक्नालोजी आफ वेजिटेबल क्राप्स दुपार में भी आप नाइट में भी आप इसी को फालो करेंगे क्योंकि इसमें कई साथे आपके जो है वीडियो पड़ी हुई है लगब आट नो वीडियो है इसमें तो यह आता सब्सक्राइब करनी है देख डालनी है चोबिस आपका आता है 24 अपरेल इसमें हैं इसमें आपको करिए उनके को सदो को देखिए जिवाइश करिए कि आप को लगता है आपके वीक है उनको आप करिए और आप्लप में अच्छा करके आएंगे आप चैसारु necesita के लिए रदक कर पहिंगे आप तभी को अभी तो आप हमारे चिंगोट कर सके यह सिक्जाम को करा कर सकस्थ को बिए नहीं कर सकते हो यह थी गंपवीड वीडियो जिसमें आप सभी से study plan के बारे में benefits क्या होते है exam pattern क्या होता है syllabus क्या होता है सब कुछ आपको बता दिया है तो आप तभी इस course को join करिए इस course में आपको one month में complete त्यारी कराई जाएगी आपको exam relevant content मिलेगा और एक बार buy करके आप इसको one year के लिए इस्तेमाल कर सकते हो यह course आपका ASRB net exam, ARS exam, STO, SMS, state PhD exam सभी exams में helpful रहेगा तो इस course को आप join कर सकते हो Thank you so much